नमस्कार, मैं जितेदर शर्मा, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप क्यों अधारकार से संबंदित एक बहुत बड़ी गल्त फेहमी को दूर करने वाला हूँ जो 50 साल से उपर के लोग हैं उनको ये जानकारी बहुत कम है कि अधारकार जो है वो किस तरह से काम करता है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं वीडियो को शेयर करें लाइक करें अगर आपका कोई अधारकार से संबंदित प्रशन है तो आप कमेंट जरूर करें वीडियो के नीचे मैं उसका जवाब दोगा आपको चलिए वीडियो सुरू करते हैं जब भी हमारे अधार कार्ड में जो नाम होता है नाम फर्स्ट और लास्ट जैसे मेरा नाम है जीतेंदर शर्मा अगर मेरे अधार कार्ड के उपर जीतेंदर शर्मा पूरा नाम लिखा हुआ है प्लस उसमें मेल की मेल भी लिखा हुआ है और मेरी जो जर्मतिषी है वो भी उसके उपर बिल्कुल कोरेक्ट लिखे हुई है ठीक है 28 September 1982 जैसे एक किसी की भी है किसी की भी हो सकती है तो जैसे अगर यह चीजे पूरी लिखे हुई है और बैक साइड में अधार कार्ड के पूरा एडरस लिखा हुआ है तो इट मेंस आपका अधार कार्ड बिल्कुल कोरेक्ट है अब होता क्या है कि जैसे पर एजंपल आप कभी राशल सुसाइटी में राशल लेने जाते हैं या कहीं कोई बैंक से या पोस्ट आफिस से पैसे निकलवाते हैं तो आगर आपके फिंगर महां पे काम नहीं कर रहे हैं अगर आपके फिंगर नहीं लगते हैं तो उसके लिए आप किसी अधार सेंटर में जाते हो और बहां पर जाकर अपने फिंगर अपडेट करवा लेते हैं ता वो किसी भी अधार का सेंडर में जाते है और वहाँ पे जाकर अधार अपडेट करवा लेते हैं तो अब इस वीडियो को परने का मक्या है इसमें एसी कौम सी जानकारी में आपको देने वाला हूँ कि भी ये थो हमने भी पता है हाँ तो अब बात यहीं से शुरू होती है जब भी आप अपने finger को अधार कार्ड में अपडेट करवाते हैं और पहले से ही हमारा जो अधार कार्ड रहता है उसमें date of worth, नाम, address, सब कुछ, gender, सब कुछ available है सब बिल्कुल correct है, उसमें कोई दिकत नहीं है तो कई बार के होता है कि लोग यह पूछते हैं कि यह अधार कार्ड हमने finger अपडेट करवाई हैं तो इसको अब हमें print करवाना है तो आप इसको print कर देगे सबसे पहली बात तो यह है कि जो अधार कार्ड होता है जो मातर एक काज़गा टुकड़ा होता है उसके अंदर कोई चिप नहीं लगी होता है या हाँ जो पीबीसी कार्ड आ रहा है या उसमें चिप लगी होता है बाकी मातर और मॉस्ट जो है वो एक काज़गा ही जो बुड़ा होता है उसके सिर्फ प्रिंट किया जाता है उसकी information को प्रिंट किया जाता है जो अधार का इक नंबर होता है वो जो UDI ही है UDI का जो database है जो इसको operate करता है बहर पे आप के fingers आपकी जो आंखे scan होती है ठीक है और आपके जो finger के जो जिसान होते है वो UDI के पास database में available है जब भी आप किसी राशुट के आप राशल लेने जाते हो और राशन की दुखान पे जब आप बायोमेट्रिक मुसीन की ओपर अपने फिंगर लगाते हो और अगर वहाँ पे आपके फिंगर नहीं लग रहे हैं तो आप बार बार अपने अधारगाट को देखते हैं कि या इसमें क्या चीज नहीं है तो वो एक मातर हमारी को पहचान होती है लेकिन जो हमारा जो यह फिंगर प्रिंट और और यह जो चीज़े होती है वो डेटाबेस में होती है तो उस condition में अगर हमारा अधारकार बिल्कुल correct है उसमें नाम लिखा हुआ है डेट वर्थ पूरी है एड्रस पूरा है तो हमें अगर हमने finger print को update करवाया है तो हमें दुबारा से अधार को print करवाने की जुरूरत नहीं होती है वही अधारकार ठीक है हाँ जैसे आपने finger को update करवा दिया अपडेट करवाने के बाद जब भी आप next time society में अपने finger लगाएंगे बायोवेटर का authentication करेंगे या किसी post office में करेंगे authentication तो उस समय जब आप अपने finger लगाओगे तो पता लग जाएगा कि इसमें क्या जो आपने finger अपडेट करवाए थे वो अपडेट हो चुके हैं या नहीं हुआ है तो यह जानकारी थी इसको आप दूसरों के साथ भी साज़ा करें तो यह बहुत बड़ी क्यूंकि हमारे पास यहां पर CSE Center के ओपर जो हमारा common service center है बहां पर लोग आते रहते हैं कि हमने finger अपडेट करवाई है तो आप इसका printer निकाल दीजिए तो यह फिर मैंने उसके अधारकार को चेक करता हूँ तो मैंने मैं आपको बताया कि ऐसे आपका तो अधार कार्ट वह बिल्कुल कुरक्ट है इसमें तो कोई इसको निकालने की जरूर दीए अगर आपने अपने फिंगर अपडेट करवाई है तो ठीक है वो अपडेट हो चुगी एसके अंदर तो आप जो है वो नेक्स टाइम जो कि आप सुसाइटी में या पोस्ट आफिस में जाएंगे तो महां पे जाके आपना जब फिंगर लगाओगे अथेंटिकेशन करोगे आपको पता लग जाएगा भी हाँ आपके जो फिंगर है वो अपडेट होच